ऑनलाइन फ्रॉड की घटनाएं तेजी से बढ़ रही है। कोई भी दिन नहीं जाता होगा जब Nagpur के किसी थाने में ऑनलाइन ठगी से संबंधित मामला दर्ज नहीं किया जाता होगा। अब तो लोगों को भी लगने लगा है कि एक और सरकार अधिकाधिक ऑनलाइन प्रणाली का इस्तेमाल करने का आह्वान करती है, वहीं दूसरी ओर उनके साथ होने वाली ठगी को रोकने में नाकाम साबित हो रही है। इस बीच पेटीएम का केवाईसी अपडेट करवाने के नाम पर साइबर ठग ने एक व्यक्ति को एक लाख पचासी हजार रुपए का चूना लगा दिया।
पेटीएम का केवाईसी अपडेट करवाने के नाम पर हुई साइबर ठगी के बारे में बजाज नगर पुलिस ने अभिनव रेसिडेंसी लक्ष्मीनगर निवासी नरेश रघुनाथ बलदवा की शिकायत पर मामला दर्ज किया है। विगत 28 मई की दोपहर अज्ञात आरोपी ने नरेश के मोबाइल पर फोन किया। उन्हें बताया कि भविष्य में पेटीएम से ट्रांजैक्शन करने के लिए केवाईसी अपडेट करवाना होगा। केवाईसी अपडेट नहीं होने पर उनके खाते का लेन देन बंद हो जाएगा। नरेश ने उसे प्रक्रिया के बारे में पूछा। आरोपी ने उनके मोबाइल पर एक लिंक भेजी। जैसे ही नरेश ने लिंक पर क्लिक किया, उनके खाते से एक लाख पचासी हजार रुपये ऑनलाइन ट्रांसफर हो गए। खाते से पैसे डेबिट होने का मैसेज मिलने पर नरेश को धोखाधड़ी का पता चला। उन्होंने बैंक से शिकायत की। बैंक ने पुलिस से शिकायत करने को कहा। पुलिस ने धोखाधड़ी और IT act की धाराओं के तहत मामला दर्ज कर जांच आरंभ किया है।